Hello everyone, welcome back to my channel. मिठाई में बर्फ़ी खाना किसे पसंद नहीं होता, चाहे बच्चे हों या बड़े, सभी पसंद करते हैं। ज़्यादातर हम लोगों ने मावे की बर्फ़ी खाई होगी, लेकिन आज मैं आपको मैदे की बर्फ़ी बनाना बताऊंगी। इस बर्फ़ी में ना दूध इस्तेमाल करना है ना मावा इस्तेमाल करना है, और जब भी मन करे झटपट बना के खा सकते हैं। चलिए बनाते हैं बहुत ही आसान तरीके से। सबसे पहले पैन को गरम करेंगे और उसमें दो चम्मच शुद्ध घी डालेंगे। अब उसमें हम एक कप मैदा डालेंगे। अब इसी घी में मैदे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और धीरे आंच में इसे भूनेंगे। जब तक भूनना है जब तक हमारे मैदे का कलर ना चेंज हो जाए। मैदे का कलर चेंज हो चुका है और मैदा अच्छे से भुन चुका है। अब हम किसी पैन में एक कप शक्कर लेंगे। अब एक कप शक्कर में हमको चाशनी बनाने के लिए एक कप पानी डालना है। अब हम पानी को खौलने देंगे। ये देखिए चाशनी का पानी खौल गया है। मुश्किल से एक डेढ़ मिनट लगेगा इसको। एक तार की चाशनी बनानी है। गैस की आंच को बंद ही रखना है और मैदे के ऊपर हम चाशनी को डाल देंगे। फिर हम थोड़ी सी पिसी इलायची का पाउडर लेंगे, वो भी इसमें डाल देंगे। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब थोड़ी देर इसे मिक्स करते रहेंगे तो ये अपने आप थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। ये देखिए, अब थोड़ा सा मैंने फूड कलर लिया है, मैंने येलो फूड कलर लिया है, आप चाहें तो कोई भी कलर ले सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए ये हमारी मिठाई का टेक्सचर बिल्कुल बनके तैयार हो गया है। चाशनी हमको एक तार की ही रखनी है, वो अच्छे से ध्यान रखिएगा। अगर हम गाढ़ी कर देंगे तो वो फटाफट सूख जाएगा और पतली करेंगे तो जमेगा नहीं, इसलिए एक तार की ही रखनी है। अब प्लेट में हम घी लगाएंगे और इस सभी मैदे के मिक्सचर को हम प्लेट में सेट कर लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से सेट हो रहा है। अब हम इसको अच्छे से सेट करने के बाद ऊपर से आपके पास जो ड्राई फ्रूट हो वो ऊपर से डेकोरेट कर सकते हैं। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। अब इसको हम सेट होने के लिए रख देंगे। थोड़ी देर के बाद में जब सेट हो जाएगा तभी मिठाई काटनी है। ये देखिए ये हमारा प्लेट में सारा मैदे का मिक्सचर सेट हो गया है और हमने इसके छोटे-छोटे पीसेस कर लिए हैं। अब आप बिना झंझट के मिठाई बना सकते हैं, बिल्कुल घरेलू चीज़ों से। आपको अब बाहर से मावा, दूध ये सब लाने की ज़रूरत नहीं है, ये फटाफट बन के तैयार हो जाती है। देखिए कितनी सुंदर मिठाई बन के तैयार हुई है। आप चाहे तो इस मिठाई को लड्डू का भी शेप दे सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से हम इसके लड्डू भी बना सकते हैं। आपकी स्वादिष्ट नरम मुलायम मैदे की मिठाई बनके तैयार है। आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।